हेलो गईस कैसे हैं आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गईस कि अपपो A3X 5G फोन में कॉल रिकोडिंग कहा सेव होता है अगर आपके पास एक अपपो A3X 5G फोन है और इस फोन में जो आपको कोल रिकोडिंग को चेक करना है कि आपको कोल रिकोडिंग कहा पर सेव हो रहा है कोल रिकोडिंग हो रहा है लेकिन कहा पर सेव हो आपको पता नहीं है तो आज मैं बताऊंगा call recording कहा सेव होता है call recording को आप लोग कैसे निकाल सकते हो कैसे सुन सकते हो तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा guys आप लोगों को इसलिए वीडियो को last तक देखिए और अगर वीडियो पसन आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सबस्क्राइब जरूर से कर लिजिए तो चलिए गई इस वीडियो को स्टार्ट करते है call recording को निकालने के लिए आपको सबसे पहले अपने file manager को open करना है open करने के बाद यहाँ पर एक audio का option आएगा audio पे klick करेंगे तो यहाँ पर आपको scroll करने से मिलेगा call recording यहाँ पर आप जो है call recording को यहाँ पर पर से play करके सुन सकते हो उसके बाद और एक तरीक है उसके लिए आपको जाना है phone storage पे उसके बाद थोड़ सा नीचे scroll down करेंगे तो यहाँ पर एक file मिलेगा रिकोडिंग्स का देख सकते हैं तो इस रिकोडिंग्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आपको कॉल रिकोडिंग मिल जाएगा तो यहाँ पर से भी आप लोग कोल रिकोडिंग को को open करना है देख सकती music का एप इसको ऑपन करेंगे ओपन करने के बाद के बाद यहां पर भी आपको जो है स्क्रोल करने से मील जाएगा call recording यहां पर से बीजू आप लोग अपने सारे call Dicod elastic को चेक कर सकते हो यहां पर से bacz इजीड Corne法 क्यूंकि यह भी कर प्लेयर है तो यहाँ पर सी इजिली प्लेय हो जाता है तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने ओपो A3X 5G phone में आप लोग cold recording को निकाल सकते हो तो कैसा लगागा इस आप लोगो कोई वीडियो अगर वीडियो पसाना हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सबस्क्राइब जरूर से कर लिजिए मिलते का लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई